हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि readymade plazzo की length को कैसे कम करना है। तो इस तरीके से हमने प्लाजो को रख लेना है, ये हमने सीधे सीधा ही रखा है। अब हम कोई भी लोअर या प्लाजो ले लेंगे जो आपके नाप का हो। तो इस तरीके से हम झोली को झोली से मिलाएंगे और ऊपर लास्टिक से लास्टिक को मिलाएंगे। तो इस तरीके से हमने इसको रख लेना है और रखने के बाद इसको सेट कर लेना है। अब हम नीचे से इसके निशान लगाएंगे। तो अगर आप बारीक फोल्ड करना चाहते हो तो यहाँ से आप एक इंच का निशान लगाएं। अगर आप चौड़ा फोल्ड करना चाहते हो तो डेढ़ से दो इंच तक की निशान लगा सकते हैं। तो मैं बारीक फोल्ड करूँगी, इसलिए मैं एक एक इंच पर ही निशान लगाऊंगी। तो इस तरीके से मैं एक एक इंच पर निशान लगा लूँगी। तो फ्रेंड, अगर आप नेफे की तरफ से लंबाई को कम करना चाहते हैं तो मैंने वो वीडियो भी अपलोड की हुई है, आप देख सकते हैं। नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, नहीं तो आप आई कार्ड पे भी देख सकते हैं। और अगर आप सूट की फ़िटिंग, गाउन की फ़िटिंग वगैरह की करना चाहते हो तो मैंने वो वीडियो भी अपलोड की हुई है, आप एक बार ज़रूर मेरे चैनल पर जाके देखिएगा। स्टिचिंग से रिलेटेड मैंने बहुत सी वीडियो अपलोड की है। तो इस तरीके से हमने निशान लगा लेना है। निशान लगाने के बाद अब हमने इसको कट कर लेना है। तो हमने जो नीचे की तरफ से एक एक इंच का निशान लगाया था वो हम अब ऊपर की तरफ लगाएंगे। आपने जितना भी नीचे की तरफ निशान लगाया था वो निशान अब हम ऊपर की तरफ लगाएंगे। ये निशान हमने इसलिए लगाने हैं क्योंकि जब हम इसको फ़ोल्ड करेंगे तो हमें फ़ोल्ड करना आसान हो जाएगा और हमारा एक जैसा फ़ोल्ड होगा। तो फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो अब हम पहले इसको थोड़ा सा उधेड़ लेंगे। उधेड़ने के बाद हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो इस तरीके से हमने इसको फ़ोल्ड कर लेना है और फ़ोल्ड करने के बाद इसको हम स्टिच करेंगे। तो जो हमने चाक के निशान लगाए थे वहाँ तक ही हमने इसको फ़ोल्ड करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो इसलिए हमने ये चाक के निशान लगाए थे ताकि एक जैसा फ़ोल्ड हो। जो निशान आप देख रहे हैं यहाँ से हम कपड़े को इस तरीके से फ़ोल्ड करेंगे और फिंगर की हेल्प से दबाते हुए इसको सेट करेंगे और फिर इसके ऊपर स्टिचिंग करेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने इसकी स्टिचिंग कर लेनी है। बहुत ही इजी मेथड है, आप बिल्कुल आसान तरीके से इसकी स्टिचिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने इसकी स्टिचिंग कर ली है। अब हमारा जो थोड़ा सा हमने उधेड़ा था इसकी भी हम स्टिचिंग कर लेंगे और हमारा प्लाजो बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक से हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। तो इस तरीके से हमने इसको रेडी कर लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।